Welcome back students. आज हम पढ़ेंगे English और आज का हमारा टॉपिक है Cuckoo. बच्चों, यूनिट टू में आज हम पोयम पढ़ेंगे और उसका नाम है cuckoo. Question number one, listen, repeat and sing. सुनिए, कहिए और नज़म गाइए। तो आइए बच्चों, आप भी मेरे साथ में नज़म पढ़िए। Cuckoo cuckoo, what do you do? In April I open my bill. In May I sing all day. In June I change my tune. In July away I fly. In August go go I must. बच्चों, Cuckoo हम किसे कहते हैं? कोयल को कहते हैं। ओके, और नीचे यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। Question number two, find the rhyming words in the poem. नज़म में मौजूद हम आहंग अल्फाज तलाश कीजिए। अब बच्चों, हम इस नज़म से हमें क्या तलाश करना है? राइमिंग वर्ड्स। तो सबसे पहले है यहाँ पर Cuckoo. Cuckoo का राइमिंग क्या आ जाएगा बच्चों? डू. दूसरे नंबर पर है अप्रैल। अप्रैल का राइमिंग क्या आ जाएगा? बिल। तीसरा है मई। मई का राइमिंग क्या आ जाएगा बच्चों? डे। चौथा है जून। जून का राइमिंग ट्यून। पांचवा है जुलाई। जुलाई का राइमिंग क्या आ जाएगा? फ्लाई। और छठा है हमारा अगस्त। अगस्त का राइमिंग क्या आ जाएगा? मस्ट। तो बच्चों, इस तरीके से आपको राइमिंग वर्ड्स आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। Question number three, listen to the names of months, take the ones that are there in this poem. महीनों के नाम सुनिए, नज़म में आए हुए महीनों के नामों पर निशान लगाइए। तो जैसे कि बच्चों, आप सभी को महीनों का नाम पता होगा, तो हम इस नज़म में से महीने का नाम टिक कर लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले आया है अप्रैल, फिर इसके बाद है बच्चों मई, फिर क्या आया है जून, फिर आया है जुलाई और आखिर में क्या आया है अगस्त। Question number four, copy the names of months, write this names in Urdu alongside. महीनों के नाम नकल कीजिए, इन्हीं महीनों के नाम बाजू में उर्दू में लिखिए। तो बच्चों, आपको क्या करना है? आपको अपनी नोटबुक में महीनों के नाम लिखना है, फिर उसके बाद उर्दू में उन महीनों को क्या कहते हैं तो वो लिखना है। तो सबसे पहले आप जनवरी लिखेंगे, आप फिर इसके बाजू में उर्दू में लिखेंगे जनवरी।
इसके बाद क्या आता है बच्चों? फरवरी, तो इसे उर्दू में लिखेंगे फरवरी। फिर बच्चों क्या आता है? मार्च, तो आप उर्दू में भी आप लिखेंगे मार्च। फिर इसके बाद आता है अप्रैल, तो आप उर्दू में बाजू में क्या लिखेंगे बच्चों? अप्रैल लिखेंगे। फिर मई आता है, तो आप उर्दू में बाजू में आप मई लिखेंगे। उसके बाद क्या आता है बच्चों, आप मुझे बताओ? वेरी गुड। उसके बाद आता है जून, तो आप उर्दू में बाजू में क्या लिखेंगे? जून लिखेंगे। फिर इसके बाद आता है जुलाई, तो आप उर्दू में जुलाई लिखेंगे। फिर अगस्त आता है, तो आप उर्दू में आप बाजू में क्या लिखेंगे? अगस्त लिखेंगे। फिर उसके बाद सितंबर आता है, तो आप उर्दू में बाजू में बच्चों आप क्या लिखेंगे? आप सितंबर लिखेंगे। फिर इसके बाद आता है अक्टूबर, तो आप उर्दू में अक्टूबर लिखेंगे। फिर उसके बाद नवंबर आता है, तो आप उर्दू में नवंबर लिखेंगे। और लास्ट क्या आता है बच्चों आखिर में? दिसंबर, तो आप उर्दू में दिसंबर लिखेंगे। तो बच्चों, आपको अपनी नोटबुक में इन बारह महीनों के नाम लिखना है और इस नज़्म को अच्छे तरीके से आपको पढ़ना है। देखिए बच्चों, नीचे भी आपको बॉक्स में इन बारह महीनों के नाम लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, तो आपको इन्हें लिखना है और इन्हें अच्छे से याद भी करना है। ओके बच्चों, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Good bye.